स्टेप वन्वेस्ट लेट्स चेक दफेक्ट्स तो उन्होंने कहा कि अगर मैं 75% भी सही होता तो मैं अपने उम्मीदों से भी बड़ा होता और उन्होंने किसी इंटर्वी में यह भी खा था कि अगर कोई 54% सही होता तो वह वाल स्ट्रीट में एक दिन में मिलियंज डॉलर भी कमा सकता था इसका मतलब हम लोग 54% भी सही नहीं होते हैं तो हम दूसरों को क्यों गलत कहते हैं लॉर्ड केश्टरफिल्ड लेटर तो इस सन नामक बुक में उन्होंने अपने बेटे से कहा है कि बी वाइजर देन अदर पीपल इफ यू कैन पर दू नॉट टेल देम सो सेकेंड इस्टर ओल्वेज इस्टे इन पॉजिटिव फ्रेंड अगर आप अपने किसी दुश्मन के बारे में सोचते हैं तो आपको गुस्टा आ जाता होगा और आप उसके लिए बूरा सोथना शुरू कर देते होंगे पर इसे आप पॉजिटिव मिले कर यह कहें कि अरे यार हो सकता है कि उसकी भी कोई परिशानी होगी जिससे उसने ऐसा किया होगा Friends, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी सिहत भी अच्छी रहेगी और आप उसके बारे में बूलकर किसी अच्छे लम्हे के बारे में सोतना शुरू कर देंगे Third step, try to understand others Friends, अगर कोई विव्यक्ती आप से कुछ कहता है तो आप तुरंट उसका मतलब अपने हिसाब से positive या negative में निकालना शुरू कर देते हैं लेकिन आपको याग रखना है कि वह कहा हुआ वाक्य का असली मतलब उसे कहे जाने वाले इंसान के पास ही होगा तो इसलिए दूसरों को और उसके कहे जाने वाले शब्दों को समझो फिर react करो Friends, आज के लिए बस इतना ही अगली बार मैं और interesting वीडियोज लाऊंगा